यहां आपके एक खुश्पर्ट कोर्णने आज हमारे किचिन में एक ट्रॉब्लम चल रही है जो सभी ग्रिहनियों की अभी चल रही है, वो है टमाटर के भाव, जी हां बारिश में टमाटर के भाव, डेर सो से दो सो रुपय हो जाते हैं, तो हम ग्रिहनियों के लिए सबसे ब और मैं इन टमाटरों को अच्छे से धोके साफ कर लूँगी और मैंने स्टीमर में पानी गरम कर रखा है और उसके उपर मैं ये स्टीमर लगा दूँगी धकन लगा दिया मैंने और टमाटरों को मैं बेसिकली स्टीम कर रहे हैं पहली बात में यहां पर अच्छे से बता दू कि यहां पर टमाटरों को हमें ओवर कुक नहीं करना है में दालना है नहीं पानी में इस को अच्छे से गीला लेंकि किए तो बस इस टमाटर कोहम निकाल लेंगे तोड़ा ठेंडा हो जाने के बाद मैं आपको निकाल कर दिखाती हूँ कि ये कितना अच्छा सा हो गया है ये देखें ये काफी अच्छा से पग गया है और काफी अच्छा से कोख हो गया है ये और आप चेक भी कर सकते हैं अगर आपको लगे कि यह नहीं पका है तो थोड़ी एर और पका लीजे पानी कांदास देख लीजे आप कितने पानी को रखा है अपने जिससे कि अच्छी स्टीम बन पा रही है या नहीं अब यहां पर मैंने कटिंग करके इसको मैंने बहुत जादा मिक्सी नहीं चलानी है बहुत जादा पतला नहीं करना है बिलकुल सिंपल रूप से बस पीस ले रहा है मेडियम रूप से लेखिए पिसके आ गया पर मैं इस कमाटर को ऐसे नहीं रख सकती अगर मैंने इसको फ्रिज में रख दिया तो ये खराब हो इसकी सेलफ लाइफ इंक्रीज करने के लिए मैंने लिया है आइस ट्रेश है आप चाहें तो नॉर्मल आइस ट्रेश में भी इसको अच्छे से पोर कर सकते हैं और आपके पास अगर चॉकलेट के अगर ऐसे पड़े हुए हैं सिलिकान मोल्ड तो आप उनको भी यूज कर सक बैसे उसमें से भी निकल जाता है बढ़ आप इजी वे में मैं आपको बता रही हूँ इसलिए देखिए सारे के सारे को मैंने अच्छी से पोर कर लिया है और अब इसके मेरे पास इसका धक्कन है तो मैं इसके साथ इसको लगा के रैफिज जेट कर दूगी इससे फाइदा य यह देखिए मैंने डाल का तरका बनाया है इसमें मुझे आधा टमाटर डालना था तो मैं ऐसे समय में तो आधा टमाटर यूज करी नहीं सकती है ना तो बस देखिए वो भी एक अच्छा सा हमारा काम हो गया और यह देखिए आलू परवल की सबजी में भी मैंने इसको कि मैंने सिर्फ आधे टमाटर को भी बहुत अच्छा से यूज कर लिया इससे बचत भी हो गई और कैते ना बरक करती हो गई तो फ्रेंड्स अगर आपको यह रेसिपी में अच्छी लगी है तो प्रीज लाइक कर दीजिए शेयर कर दीजिए अगर पहली बार देख रहे है